जय हिंद साथियों, नमस्कार। स्वागत है मित्र आप सभी का आपके अपने चैनल पर। आप लोग फटाफट क्लास में आ जाएं। क्लास स्टार्ट हो चुकी है, जो कि यूपीएसआई और UP policeconstable के साथ साथ radiooperator के लिए हिंदी की बेहतरीन प्रैक्टिस सेट है। ये क्लास नंबर सैंतीस है। इससे पहले मैंने क्लास छत्तीस तक अच्छे से कंप्लीट कर लिया है। अगर आपने नहीं देखा है तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर उसे अच्छे से पढ़ लीजिएगा। मित्र सभी भाई बहन एक बार मिलकर क्लास को शेयर कर देंगे ताकि और भी फ्रेंड्स हमारे साथ जुड़ सकें, उन्हें भी इस क्लास का लाभ मिल सके। तो सभी मित्र एक बार मिलकर जरूर शेयर कर देंगे। और जो भी प्यारे भाई बहन हमारे साथ नए हैं वह चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे ताकि क्लास की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो चलिए मित्र आज के इस बेहतरीन प्रैक्टिस सेट की शुरुआत करते हैं और फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने रख देते हैं। क्वेश्चन नंबर इक्यावन से स्टार्ट है। साखी शब्द का तत्सम रूप है। साखी का तत्सम रूप आपको बताना है। फटाफट आंसर देंगे, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इक्यावन का सभी मित्र बता देंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा, साखी शब्द का तत्सम रूप। तो बिल्कुल सही जिसका आ रहा है साक्षी, ऑप्शन नंबर सी, तो बिल्कुल सही आ रहा है, ऑप्शन नंबर सी वाले बिल्कुल सही हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर बावन है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। निम्नलिखित में से तत्सम शब्द है, तत्सम शब्द का चयन करना है। क्वेश्चन नंबर बावन का बता देंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। फटाफट आंसर देंगे मित्र, सभी भाई इसका राइट आंसर बता देंगे। जिसने वीडियो को शेयर नहीं किया है प्लीज मित्र शेयर कर दीजिए ताकि और भी फ्रेंड्स हमारे साथ जुड़ सके। अगर हम आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं तो आप भी हमारे मेहनत साकार करने के लिए थोड़ा शेयर कर दीजिए। तो बिल्कुल सही आ रहा है बावन का जिसका आ रहा है अक्षर, तो बिल्कुल सही आ रहा है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही हो जाएगा। तिरपन है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। जलधि का पर्यायवाची है, जलधि का पर्यायवाची आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर तिरपन का बता देंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। फटाफट क्लास को शेयर कर दे मित्र, जिसने वीडियो को लाइक नहीं किया है प्लीज कर देंगे। तो बिल्कुल सही तिरपन का जिसका आ रहा है सागर, बिल्कुल सही आ रहा है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौवन है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। सिंह के लिए उपयुक्त शब्द नहीं है, सिंह के लिए उपयुक्त शब्द नहीं है आपसे पूछ रहा है। चौवन का बता देंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही आ रहा है, सभी मित्र का आना चाहिए इसका राइट आंसर। तो बिल्कुल सही आ रहा है। मरीची जो है मित्र ये सिंह के लिए नहीं है, ये किरण या ज्योति के लिए होता है। Right answer option number C बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पचपन है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। पचपन का बता देंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। सामिष का विलोम आपको बताना है, सामिष का विलोम क्या होता है। क्वेश्चन नंबर पचपन का बता देंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। जिसने वीडियो को लाइक नहीं किया है प्लीज कर देंगे।
तो बिल्कुल सही, पचपन का जो राइट आंसर होगा शामिस का निरामिष होगा। राइट आंसर ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छप्पन है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। कृष का विलोम क्या होगा? क्वेश्चन नंबर छप्पन है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है कृष का विलोम क्या होगा। तो क्वेश्चन नंबर छप्पन का बताएंगे सभी मित्र राइट आंसर क्या हो जाएगा। कृष का विलोम पूछ रहा है तो फटाफट इसका आंसर देंगे। बिल्कुल सही आ रहा है स्थूल या पृष्ठ। Right answer option number C बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्तावन है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। सर्वोदय में कौन सी संधि है? फटाफट आंसर देंगे। क्वेश्चन नंबर सत्तावन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही आ रहा है गुण संधि है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही हो जाएगा। सर्व प्लस उदय यानी गुण संधि है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर ये वाले बिल्कुल सही हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। वागीश का कौन सा संधि विच्छेद सही है? संधि विच्छेद आपके सामने है, आपको बताना है वागीश का सही संधि विच्छेद क्या है। अट्ठावन का बता देंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। फटाफट इसका आंसर देंगे। प्लीज मित्र वीडियो को शेयर कर दीजिए, जिसने वीडियो को लाइक नहीं किया है प्लीज कर देंगे। बिल्कुल सही अट्ठावन का जिसका आ रहा है बिल्कुल सही है। वाक plus is right answer option number B बिल्कुल सही हो जाएगा। वाक plus is right answer option number B वाले बिल्कुल सही हैं। तो बिल्कुल सही अट्ठावन का जो राइट आंसर है सभी को पता है, वाक plus is right answer option number B बिल्कुल सही हो जाएगा। उनसठ है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। सौतेली माता के लिए उपयुक्त शब्द है, आपको बताना है सौतेली माता के लिए प्रयुक्त शब्द इसमें से कौन सा हो सकता है। क्वेश्चन नंबर उनसठ का बता देंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। फटाफट इसका आंसर देंगे सभी मित्र। अगर आप लोग इसका पीडीएफ पाना चाहते हैं तो आप हमारे Whatsapp ग्रुप या टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम पर जुड़ने के लिए आप टेलीग्राम पर सर्च कर लेना exam guruji by arvind sir और ज्वाइन हो जाना। तो उनसठ का सभी मित्र का आ रहा है विमाता, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही हो जाएगा। साठ है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। जो पुरुषों के अनुरूप हो उसे कहते हैं, जो पुरुषों के अनुरूप हो उसे क्या कहते हैं, एक शब्द में आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर साठ का बता देंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। हम क्वेश्चन फास्ट करवा रहे हैं मित्र ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो और आप जल्दी जल्दी रिवीजन करते चलें। बिल्कुल सही है, साठ का जो राइट आंसर होगा सभी का आ रहा है पुरुषोचित होगा। राइट आंसर ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इकसठ है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। उत्थान शब्द में कौन सा उपसर्ग है?
उत्थान शब्द में कौन सा उपसर्ग है? इकसठ का बता देंगे, राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बिल्कुल सही है, उत उपसर्ग है। Right answer option number C बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बासठ है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। प्रति उपसर्ग किस शब्द में नहीं है? प्रति उपसर्ग किस शब्द में नहीं है आपसे पूछ रहा है। बासठ का बता देंगे, राइट आंसर क्या हो जाएगा? फटाफट इसका आंसर देंगे सभी मित्र। तो बिल्कुल सही है, प्रतिदिन में भी प्रति उपसर्ग है, प्रतिनिधि में भी है, प्रतिध्वन में भी है, लेकिन प्रतिभा में जो है ये प्रति उपसर्ग नहीं है। Right answer option number D बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तिरसठ है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। चौराहा में समास होता है, चौराहा में कौन सा समास होता है? तिरसठ का बता देंगे, राइट आंसर क्या हो जाएगा? फटाफट इसका आंसर देंगे सभी भाई। जिसने वीडियो को लाइक नहीं किया है प्लीज मित्र कर दीजिए। एक बार सभी भाई क्लास को शेयर कर देंगे ताकि और भी फ्रेंड्स हमारे साथ जुड़ सकें। तो बिल्कुल सही आ रहा है, चौराहा में जो है द्विगु समास है। Right answer option number C बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौसठ है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। आनंद मग्न में समास है, आनंद मग्न में कौन सा समास है? फटाफट इसका आंसर देंगे। तो बिल्कुल सही आ रहा है, आनंद मग्न में जो है ये तत्पुरुष समास होता है। Right answer option number B वाले बिल्कुल सही हैं। क्वेश्चन नंबर पैंसठ है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। प्रकृति के सुकुमार कवि किन्हें कहा जाता है? प्रकृति के सुकुमार कवि किन्हें कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर पैंसठ का सभी बताएंगे, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? प्रकृति के सुकुमार कवि किसे कहा जाता है? तो बिल्कुल सही आ रहा है पैंसठ का जिसका आ रहा है सुमित्रा नंदन पंत, बिल्कुल सही आ रहा है। Right answer option number D बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छियासठ है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताने हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कवि भक्ति काल का नहीं है? कौन सा कवि भक्त काल का नहीं है आपसे पूछ रहा है। क्वेश्चन नंबर छियासठ का बताएंगे सभी भाई, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बिल्कुल सही आना चाहिए सभी मित्र का, सभी का आना चाहिए। छियासठ का राइट आंसर क्या होगा? बिल्कुल सही आ रहा है ऑप्शन नंबर डी वाले बिल्कुल सही है। सेनापति जो हैं ये भक्ति काल के नहीं, रीति काल और भक्ति काल के संधि युग की कवि मानी जाते हैं। इसका right answer option number D बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सड़सठ है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। मधुशाला के लेखक हैं, मधुशाला के लेखक कौन है? क्वेश्चन नंबर सड़सठ का बताएंगे सभी मित्र, राइट आंसर क्या होगा? प्लीज मित्र जिसने वीडियो को लाइक नहीं किया है प्लीज कर दीजिए। तो बिल्कुल सही है सड़सठ का जिसका आ रहा है Harivansh Rai Bachchan, right answer option number D वाले बिल्कुल सही हैं। क्वेश्चन नंबर अड़सठ है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। निम्न में से वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द है, स्वच्छ किस तरह लिखा जाएगा? इसका राइट आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर अड़सठ का सभी बताएंगे, राइट आंसर क्या हो जाएगा?
तो बिल्कुल सही आ रहा है। ऑप्शन नंबर ये में स्वच्छ बिल्कुल सही लिखा गया है। ऑप्शन नंबर ये वाले बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। युद्ध दानव में कौन सा अलंकार है? युद्ध दानव में कौन सा अलंकार है? सभी भाई बता देंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। तो बिल्कुल सही आ रहा है, युद्ध दानव में जो है रूपक अलंकार है। Right answer option number D बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्तर है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। मुख मयंक सममंज मनोहर में अलंकार है। फटाफट इसका आंसर देंगे, आप इसे देखकर पता लगा सकते हैं कि ये कौन सा अलंकार है। फटाफट इसका आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर सत्तर है आपके सामने, तो बिल्कुल सही है, सत्तर का जिसका आ रहा है उपमा अलंकार, बिल्कुल सही आ रहा है। आपको पता है सम सी सासरिस जो है ये उपमा अलंकार के वाचक शब्द हैं, तो आप इसे देखकर बिल्कुल पता लगा सकते हैं कि इसका आंसर जो है वो उपमा अलंकार होगा। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। कौन सा छंद दोहा का उल्टा होता है? कौन सा छंद दोहा का उल्टा होता है? तो इकहत्तर का सभी का आना चाहिए राइट आंसर। सोरठा बिल्कुल सही आ रहा है, ऑप्शन नंबर बी वाले बिल्कुल सही हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर बहत्तर है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। चौपाई छंद के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? चौपाई छंद के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? क्वेश्चन नंबर बहत्तर का बता देंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो बिल्कुल सही है, चौपाई के चौपाई छंद के प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएं होती हैं। Right answer option number D बिल्कुल सही होगा। सोलह मात्राएं होती हैं चौपाई छंद के प्रत्येक चरण में। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। झांसी की रानी कविता में रस है। झांसी की रानी जो कविता है इसमें कौन सा रस है आपसे पूछ रहा है। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बिल्कुल सही है, वीर रस है। झांसी की रानी कविता में जो है ये वीर रस का है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही होगा। चौहत्तर है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। सर पटकना मुहावरे का क्या अर्थ है? सर पटकना मुहावरे का क्या अर्थ है आपसे पूछ रहा है। चौहत्तर का बताएंगे सभी मित्र, राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बिल्कुल सही, हताश होना यानी सर पटकना मुहावरे का अर्थ होता है हताश होना। राइट आंसर ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। कौवा चले हंस की चाल लोकोक्ति का सही अर्थ है। कौवा चले हंस की चाल लोकोक्ति का सही अर्थ आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर का बता देंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो बिल्कुल सही है, पचहत्तर का जिसका आ रहा है अंधा अनुकरण करना। Right answer option number D बिल्कुल सही हो जाएगा। सभी का आना चाहिए right answer option number D वाले बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। रस के अवयव हैं, रस के कितने अवयव हैं, इसका राइट आंसर सभी मित्र बताएंगे। छिहत्तर का राइट आंसर क्या हो जाएगा?
तो बिल्कुल सही जिसका आ रहा है चार, बिल्कुल सही आ रहा है। अस्थाई भाव, विभाव, अनुभाव एवं संचारी भाव, यही चार अवयव होते हैं रस के। तो right answer option number B वाले बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर सत्तर है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। सतहत्तर का बता देंगे सभी मित्र राइट आंसर क्या होगा, क्योंकि बहुत सिंपल क्वेश्चन है आपके सामने। मोटी शब्द है, मोटी जो है ये कौन सा शब्द है, स्त्रीलिंग है, पुल्लिंग है या उभयलिंग है या इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर का बताएंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो बिल्कुल सही आ रहा है, सभी का आना चाहिए। मोटी जो है ये स्त्रीलिंग है, राइट आंसर ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। महाकवि जायसी का पद्मावत किस भाषा में लिखा गया ग्रंथ है? यानी आपको बताना है महाकवि जायसी जी का जो रचना है पद्मावत, ये किस भाषा में लिखा गया है। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर का बताएंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा, सभी मित्र बता देंगे। जिसने वीडियो को लाइक नहीं किया है प्लीज कर देंगे मित्र, सभी भाई बहन एक बार क्लास को शेयर कर देंगे ताकि और भी फ्रेंड्स हमारे साथ जुड़ सके, उन्हें भी हमारी क्लास की लाभ मिल सके। तो बिल्कुल सही अठहत्तर वाले बिल्कुल सही जो बता रहे हैं अवधि बिल्कुल सही कह रहे हैं। महाकवि जायसी का पद्मावत ग्रंथ जो है ये अवधी भाषा में लिखा गया है। Right answer option number C बिल्कुल सही हो जाएगा। उन्यासी है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। हिंदी दिवस मनाया जाता है, हिंदी दिवस किस दिन मनाया जाता है? उन्यासी को बताएंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा, फटाफट इसका आंसर देंगे सभी भाई। तो बिल्कुल सही है, चौदह सितंबर को हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। Right answer option number B बिल्कुल सही होगा। क्वेश्चन नंबर अस्सी है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। अस्सी का बता देंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा, सभी भाई बताएंगे। हिंदी का पहला समाचार पत्र है, हिंदी का पहला समाचार पत्र कौन सा है? तो बिल्कुल सही आना चाहिए सभी मित्र का, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके सामने। तो बिल्कुल सही है, उदंत मार्तंड जो है ये हिंदी का पहला समाचार पत्र है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इक्यासी है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। निम्नलिखित में शुद्ध वाक्य है, शुद्ध वाक्य का चयन करना है। आपके सामने वाक्य दिया गया है, इस चारों में से आपको बताना है कौन सा वाक्य बिल्कुल शुद्ध लिखा गया है। भक्तों की सेना जा रही थी, या भक्तों की मंडली जा रही थी, या भक्तों की टुकड़ी जा रही थी, या भक्तों की भीड़ जा रही थी। इसमें बताना है कौन सा शुद्ध वाक्य है। तो बिल्कुल सही आ रहा है बयासी का जिसका आ रहा है भक्तों की मंडली जा रही थी, तो बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बयासी है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। बयासी का सभी मित्र बताएंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा, फटाफट आंसर देंगे। रामचरितमानस में कुल कितने कांड हैं? बयासी का है आपके सामने, रामचरितमानस में कुल कितने कांड हैं? फटाफट इसका आंसर देंगे और आप लोग बता भी दीजिए वो कौन कौन से हैं।
तो बिल्कुल सही है, बयासी का जो राइट आंसर होगा, रामचरितमानस में कुल सात कांड हैं। Right answer option number B बिल्कुल सही हो जाएगा। कौन कौन? बाल कांड, अयोध्या कांड, अरण्य कांड, किष्किंधा कांड, सुंदर कांड, लंका कांड और उत्तरकांड। ये सात कांड है रामचरितमानस में। और सबसे बड़ा कांड पूछा जाए तो बाल कांड होगा, और अगर आपसे सबसे छोटा कांड पूछा जाए तो किष्किंधा कांड होगा। तो आपसे पूछ रहा है इसमें कुल कितने कांड हैं, तो कुल जो है ये सात कांड है। Right answer option number B बिल्कुल सही होगा। क्वेश्चन नंबर तिरासी है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। निम्न में से कौन सी प्रसाद की रचना नहीं है, यानी आपको बताना है इनमें से कौन सी रचना जो है जयशंकर प्रसाद जी की नहीं है। क्वेश्चन नंबर तिरासी है आपके सामने, फटाफट इसका आंसर बता देंगे। और कौन सी नहीं है और नहीं है तो वो किसकी है, आपको बताना है क्वेश्चन नंबर तिरासी का। तो बिल्कुल सही, पल्लव जो है ये जयशंकर प्रसाद जी की नहीं है मित्र, ये किसकी है? सुमित्रा नंदन पंत जी की है। पल्लव जो है ये सुमित्रा नंदन पंत जी की है। बाकी आंसू कामायनी झरना जो है ये जयशंकर प्रसाद जी की है। क्वेश्चन नंबर चौरासी है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। निम्नलिखित में से कौन सा मुहावरा नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा मुहावरा नहीं है आपसे पूछ रहा है। क्वेश्चन नंबर चौरासी का बता देंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। मित्र जिसने वीडियो को लाइक नहीं किया प्लीज़ कर देंगे। अगर आप लोग इसका पीडीएफ पाना चाहते हैं रिवीजन करने के लिए तो आप हमारे WhatsApp ग्रुप या टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम पर जुड़ने के लिए आप टेलीग्राम पर सर्च कर लेना exam guruji by arvind sir और ज्वाइन हो जाना। आपको अच्छी अच्छी बुक्स और पीडीएफ मिलती रहेंगी। सारी क्लासेज की पीडीएफ आपको टेलीग्राम WhatsApp दोनों पर मिलेंगी, इसलिए आप कोई भी ज्वाइन कर सकते हैं, या WhatsApp या टेलीग्राम। तो चौरासी का सभी मित्र का आना चाहिए, इसका राइट आंसर मुहावरा नहीं है आपसे पूछ रहा है। तो घाव हरा करना ये भी एक मुहावरा है, कान भरना ये भी मुहावरा है, खून खोलना ये भी मुहावरा है, लेकिन निर्धन आदमी होना ये कोई मुहावरा नहीं है मित्र। Right answer option number D बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पचासी है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। सरस्वती पत्रिका के संपादक थे। सरस्वती पत्रिका के संपादक कौन थे? क्वेश्चन नंबर पचासी का बता देंगे, राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो बिल्कुल सही आ रहा है, महावीर प्रसाद द्विवेदी जो हैं, महावीर प्रसाद द्विवेदी जी सरस्वती पत्रिका के संपादक हैं, बिल्कुल सही है। Right answer option number B बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर छियासी है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। कवीश्वर शब्द में प्रयुक्त संधि है। कवीश्वर शब्द में प्रयुक्त संधि कौन सी है? क्वेश्चन नंबर छियासी का बताएँगे, राइट आंसर क्या हो जाएगा। फटाफट आंसर देंगे। क्वेश्चन नंबर छियासी का राइट आंसर क्या होगा? तो बिल्कुल सही है, दीर्घ संधि है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर ये वाले बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर सतासी है आपके सामने, इसका राइट आंसर आपको बताना है। निम्नलिखित में से तद्भव शब्द है, कौन सा शब्द तद्भव है?
सभी बता देंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। बिल्कुल सही आ रहा है, तद्भव पूछ रहा है ना मित्र, तो साजन जो है इसका राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठासी और लास्ट क्वेश्चन आपके सामने है, छाती पर मूंग दलना मुहावरे का सही विकल्प है। छाती पर मूंग दलना मुहावरे का सही विकल्प आपको बताना है। अठासी का बता देंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो बिल्कुल सही है, तंग करना इसका राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर ये वाले बिल्कुल सही हैं। तो मित्र आज की इस वीडियो में बस इतना ही, ये रहे आपके आंसर, आपको पीडीएफ में मिल जाएंगे। आपको वीडियो कैसी लगी है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। जिसने वीडियो को लाइक नहीं किया है प्लीज़ कर देंगे मित्र। तो आज की इस वीडियो में बस इतना।
नमस्कार, अब जीके विषय का डर हुआ पूरी तरह खत्म। जी हाँ, आप सभी के लिए 5000 प्लस क्वेश्चंस की ई बुक लॉन्च की जा चुकी है। इस ई बुक में आपको history, geography, economic, constitution, science के अंतर्गत फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और स्टैटिक जीके के 5000 प्लस क्वेश्चंस के साथ एक्स्ट्रा पॉइंट्स मिलेंगे। यह ई बुक आपको इमेज एंड कलरफुल मिलेगी ताकि आपको पढ़ने में मजा आए। इस ई बुक को आप मात्र थर्टी नाइन रुपये में परचेज़ कर सकते हैं, जिस पे सिक्सटी परसेंट का डिस्काउंट चल रहा है। अगर आप अभी परचेज़ करेंगे तो आप मात्र उनतालीस रुपये में खरीद सकते हैं। इसको खरीदने के लिए U P I I D Pooja B C I T zero five at the rate O K S B I पर आपको मात्र उनतालीस रुपये पे करना है, या फिर अन्य डिटेल्स आप WhatsApp number eight nine four eight double six seven six five two पे आप प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ से भी आप परचेज कर सकते हैं। यह ई बुक आपको सभी एग्जाम्स में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी और आपको सिलेक्शन दिलाने में बहुत ज़्यादा मदद करेगी। बहुत बहुत धन्यवाद।